प्लग के ऊपर नहीं होने वाली। यहाँ पे तीन चार चीजें ऐसी है ना जो समझ लोगे ना तो आपके महंगे महंगे इलेक्ट्रॉनिक खराब होने से बच जाएंगे, क्योंकि मेरे साथ ऐसा हुआ है और मैं अपना एक्सपीरियंस आपको बता रहा हूं। ये एक multi plug है, ये कौन से ब्रांड का है मुझे नहीं पता, सही तरीके से काम करता है, सच कोई इशू नहीं है। ये हैवेल्स वाला है और ये एंकर का है। अब आपको मैं क्या बताना चाहता हूं, आप इस चीज को आप समझ लो। मैं यहां पे ये नहीं कह रहा हूं कि आप हैवेल्स का लो या फिर आप एंकर का लो। एंकर अभी मैंने नया लिया था कुछ दिन पहले ही, हैवेल्स का भी मैंने कुछ दिन पहले ही लिया था। हैवेल्स की पैकिंग अलग है, एंकर इस तरह के डब्बे में आता है, ठीक है। ये थ्री पिन मल्टी सॉकेट की मैं बात कर रहा हूं। होता क्या है ना, हम जब टीवी चलाते हैं, खास करके मैं टीवी की यहां पे बात करने वाला हूं, टीवी, सेट टॉप बॉक्स या फिर स्पीकर, तीन चीजें हैं, तो हम इस तरह का multi plug ले लेते हैं और उसमें तीन चीजें कनेक्ट कर देते हैं। एक यहां लगा दिया, एक ऊपर लगा दिया, एक नीचे लगा दिया। और कई बार क्या होता है ना, कनेक्शन लूज होता है और लूज कनेक्शन दुश्मन है किसी भी इलेक्ट्रॉनिक का। स्पार्क निकलेगा या तो आपका सेट टॉप बॉक्स खराब होगा या टीवी। मैं अपना एक्सपीरियंस बताता हूं, मेरा टीवी खराब हुआ और रिसेंटली मेरे को उसके ऊपर अच्छा खासा खर्चा करना पड़ा क्योंकि मेरा टीवी फूक गया था। इशू क्या था? लूज कनेक्शन का, और हो गया मोटा खर्चा। तो इसीलिए मैं कहता हूं कि आप क्या करिए, कभी भी आप multi plug अगर आप यूज करते हो ना तो अच्छे ब्रांड का यूज करो। ऐसा नहीं कह रहा मैं लोकल वाले खराब आते हैं, सस्ते मिलते हैं, अच्छे आते हैं। ये वाला जो है ना, ये वाला सही है, लेकिन इसमें कई बार ना मेरी जो वायर है जब मैं फिट करता हूं वो अच्छे तरीके से फिक्स नहीं होती। तो इसलिए जब भी multi plug लो, अच्छे ब्रांड का आप ले सकते हो। फिलहाल में मैं जो कंसिडर कर रहा हूं हैवेल्स और ये एंकर, ये दोनों जो है ना, दोनों ही मेरे फेवरेट हो चुके हैं और दोनों में कनेक्शन का इशू नहीं है। मैंने काफी सारे जगह पे घर में अलग अलग electronics पे बदला इनको और किसी तरह का मुझे इशू फेस करने को नहीं मिला। तो इस तरह के multi plug आप कंसिडर करना। अगर आप महंगे इलेक्ट्रॉनिक लेते हो तो फिर थोड़ा सा पैसा और खर्च के आप इस तरह के मल्टीप्लग्स ले सकते हो। और अगर आप किसी और ब्रांड का ले रहे हो मतलब इस तरीके से, तो आप ये चीज ध्यान रखना जब आप लगाते हो ना तो वायर लूज ना हो। अगर वायर हिल रही है ना तो फिर आप multi plug को बदल लो। और मेरा एक्सपीरियंस हैवेल्स और एंकर दोनों के साथ में काफी सही रहा है। खरीदना चाहते हैं तो video के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगा दोनों का। हैवेल्स वाले में मुझे एक चीज इसमें क्या है ना, इसमें अलग अलग कंट्रीज के प्लग भी लग जाते हैं तो वो वाला भी आता है, तो डिस्क्रिप्शन चेक करना। इसमें आपका सिर्फ इंडियन प्लग लगेगा एंकर वाले में। एंकर में आते हैं अलग मॉडल्स, मैंने तो यूज नहीं किया है फिलहाल में, लेकिन हैवेल्स का ये वाला इसमें भी लग जाते हैं अलग कंट्री के प्लग्स। तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूं, आप चेकआउट कर।